नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे कस्तूरबा गांधी के बारे में। जी हाँ दोस्तों, महात्मा गांधी जी की पत्नी का नाम ही कस्तूरबा गांधी था। यह भारत में बा के नाम से विख्यात है। कस्तूरबा गांधी का जन्म 11 अप्रैल अठारह सौ उनहत्तर ईस्वी में महात्मा गांधी की तरह काठियावाड़ के पोरबंदर नगर में हुआ था। कस्तूरबा गांधी आयु में गांधी जी से छः मास बड़ी थी। कस्तूरबा गांधी के पिता गोकुलदास मकनजी साधारण स्थिति के व्यापारी थे। गोकुलदास मकनजी की कस्तूरबा तीसरी संतान थी। उस जमाने में कोई लड़कियों को पढ़ाता नहीं था और विवाह के टाइम भी अल्प अवस्था ही होता था। से उसी तरह कस्तूरबा गांधी जी का भी ब्याह अल्प आयु में ही कर दिया गया था। कस्तूरबा के पिता महात्मा गांधी के पिता के करीबी मित्र थे और दोनों मित्रों ने अपनी मित्रता को रिश्तेदारी में बदलने का निर्णय ले लिया था। सात साल की अवस्था में छः साल के मोहनदास के साथ उनकी सगाई कर दी गई और तेरह साल की आयु में दोनों का विवाह हो गया। दोस्तों, कस्तूरबा का शुरुआती गृहस्थ जीवन बड़ा ही कठिन था। उनके पति मोहनदास करमचंद गांधी उनकी निरक्षरता से अप्रसन्न रहते थे और उसे ताने देते रहते थे। मोहनदास को कस्तूरबा का सजना संवरना और घर से बाहर निकलना बिल्कुल भी पसंद नहीं था। उन्होंने बा पर आरंभ से ही अंकुश रखने का प्रयास किया, पर ज़्यादा सफल नहीं हो पाए। विवाह पश्चात पति पत्नी सन 1888 तक लगभग साथ साथ रहे, परंतु मोहनदास के इंग्लैंड प्रवास के बाद वो अकेली ही रही। मोहनदास की अनुपस्थिति में उन्होंने अपने बच्चे को हरिलाल का पालन पोषण स्वयं किया। शिक्षा समाप्त करने के बाद गांधी इंग्लैंड से लौट आए, पर शीघ्र ही उन्हें दक्षिण अफ्रीका जाना पड़ा। इसके पश्चात मोहनदास अठारह सौ छियानवे में भारत आए और तब कस्तूरबा को अपने साथ ले गए। दक्षिण अफ्रीका जाने से लेकर अपनी मृत्यु तक बा महात्मा गांधी जी का अनुसरण करती रही और उन्होंने अपने जीवन को गांधी की तरह ही सादा और साधारण बना लिया था। वे गांधी के सभी कार्यों में सदैव उनके साथ रही। बापू ने स्वाधीनता आंदोलन के दौरान अनेकों उपवास रखे और इन्हीं उपवासों में वो अक्सर उनके साथ रही और उनकी देखभाल करती थी। चंपारण चंपारण सत्याग्रह के दौरान वो गांधी जी के साथ वहां गई और लोगों को सफाई, अनुशासन, पढ़ाई आदि के महत्व के बारे में बताया। खेड़ा सत्याग्रह के दौरान भी बा घूम घूम कर स्त्रियों का उत्साहवर्धन करती रही। 1930 में दांडी और धरासना के बाद जब बापू जेल चले गए, तब बा ने उनका स्थान लिया और लोगों का मनोबल बढ़ाती रही। क्रांतिकारी गतिविधियों के कारण 1932 और 33 में उनका अधिकांश समय जेल में ही बीता। उन्नीस सौ उनतालीस में उन्होंने राजकोट रियासत के राजा के विरोध में भी सत्याग्रह में भाग लिया। 1942 में भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान इन्हें गिरफ्तार कर पूना जेल भेज दिया गया, जहां उनका स्वास्थ्य बिगड़ने से इनकी मृत्यु हो गई। जनवरी 1944 में उन्हें दो बार दिल का दौरा पड़ा और फरवरी 1944 को बा दुनिया छोड़कर चली गई। तो दोस्तों, ये थी आज की वीडियो। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों, वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं दोस्तों एक नई वीडियो में बड़े इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।